Jai Hind aspirants, I Ruby Thakur welcome you to the SSBCrackExams channel. I am here with a new topic. So आज जो हम बात कर रहे हैं, बहुत सारे न्यूज़पेपर्स में एक आर्टिकल पब्लिश हो रहा है कि जो अर्थ है उसे अब सेकेंड मून मिलने वाला है। तो चलिए जानेंगे डिटेल में कि ये जो दूसरे मून की कहानी है, दूसरे चाँद की कहानी है, ये कहानी है किस चीज की। सो टाइटल जो हर जगह दैट इज कि earth will grab the second moon, लेकिन ध्यान रखिएगा this is not like our जो नेचुरल सैटेलाइट है हमारी मून उसकी तरह नहीं है। This is a tiny asteroid जिसका नाम है 2024 PT5। तो September 29 से लेकर November 25, 2024 तक इस जो asteroid को हमारे अराउंड देखा जाएगा, अर्थ के अराउंड। तो ये कम से कम दो महीनों के लिए जो है अर्थ के अराउंड घूमेगा। सो एंड इसीलिए इसे जो है मून का जो नाम दिया गया, particularly we call them as the mini moon. हालाँकि इन्हें हम naked eye या फिर बहुत सारे टेलीस्कोप है उनसे नहीं देख सकते बिकॉज बहुत ही ज्यादा लाइट उसमें है, ये करेक्ट asteroid है because it's a too too faint done, but yes by with special कुछ जो telescopes रहते हैं उनके साथ इनको जरूर देखा जा सकता है। सो, बात की जाए कि मिनी मून सबसे पहले होता क्या है। सो मिनी मून्स है टेम्पररी नेचुरल सैटेलाइट्स, ठीक है, जो कि अर्थ के अराउंड ऑर्बिट करते हैं। अर्थ के अराउंड आती क्यों है? अर्थ की जो ग्रेविटी है वो उन्हें अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेती है, कैप्चर कर लेती है, and this is the reason कि वो कुछ समय के लिए, बहुत ही एक टेम्पररी फेज के लिए भारत मतलब सॉरी अर्थ के अराउंड जो है घूमती रहती है। एंड बहुत ही छोटे कुछ डायमीटर्स की ये रहती है, शॉर्ट टाइम के लिए ही आती हैं। आज तक का जो सबसे फेमस मिनी मून है that is two zero zero six R H one two zero. हालाँकि हम आगे भी जानेंगे कि अभी भी हमें कुछ इससे पहले भी मिनी मून्स हमें देखने को मिले हैं। सो, जैसे कि मैंने आपको बताया एक छोटा सा asteroid है जिसे हम मिनी मून कहते हैं। We all know about the asteroids. Asteroids के बारे में आप सब जानते हैं, स्टैटिक पार्ट का पोर्शन है आपके ज्योग्राफी का, डन। सो ये जो asteroid 2024 PT5 है ये अराउंड 10 मीटर्स का है, मींस अगर साइज की बात करें तो अप्रोक्सीमेटली 33 फीट्स का है। एंड सबसे पहले जो इसे स्पॉट किया गया था that was on August 7 and that was by the NASA का जो एटलस मिशन है, जिसका फुल फॉर्म क्या है, asteroid terrestrial impact last alert system. NASA द्वारा फंडेड है ये and early warning system, correct. तो उसी के अंदर इस पर्टिकुलर asteroid को भी देखा गया था। सो, अब ये जो हमारा मिनी मून है या आप asteroid कह लीजिए, ये जो पाथ फॉलो करेगा तो आप जानते हैं अर्जुन asteroid बेल्ट के ऊपर। सो अर्जुनास वी ऑल नो कि एक ग्रुप ऑफ एस्टेरॉइड्स है, उसी को नाम दिया गया अर्जुनास, तो उन्हीं की तरह ये भी पाथ फॉलो करेगा। सो अप्रोक्सीमेटली दो महीने, 53 डे, 57 इतना टेन्योर है इसका। But it will not be able to complete a full orbit, ये पूरा ऑर्बिट नहीं कर पाएगा जैसे हमारा नेचुरल जो मून है वो ऑर्बिट करता है। इसका जो ऑर्बिट हमें देखने को मिलेगा that will be horse shoe. अगर आपने हॉर्स शू के बारे में देखा होगा तो हॉर्स शू की जैसे शेप होती है उसी शेप में ये रहेगा। For example this is the horse shoe shape, done. तो इस शेप में ये रहेगा एंड उसके बाद it will leave the orbit and जैसे ये नॉर्मली स्पेस के अंदर जर्नी कर रहा था वैसे ही उसे कंटिन्यू कर देगा। डन। अब देखिए साइंटिफिक इंपॉर्टेंस इसके ऊपर क्या है, तो देखिए this is the asteroid, done. एक नियर अर्थ ऑब्जेक्ट है जो अर्थ भी नहीं है, मतलब एक प्लैनेट भी नहीं है, तो बाहर से आया हुआ एक ऑब्जेक्ट है, चाहे वो asteroid ही क्यों नहीं है। अगर आप इसे स्टडी करते हैं प्रॉपरली तो साइंटिस्ट के लिए फ्यूचर में किसी asteroid का पाथ डिपिक्ट करने में जरूर हमें हेल्प होगी। डन। हमने अभी कुछ टाइम पहले भी देखा था कि कुछ ऐसे मिशन जिससे हम चाहते हैं, अगर मान लीजिए कोई asteroid, कोई बहुत बड़ा asteroid है एंड वो नॉर्मली अर्थ को हिट कर जाए तो ये सब वो काफी ज्यादा डेंजर का साइन है। एंड हमने देखा भी अभी कुछ टाइम पहले कि ऐसे एक हमें सक्सेस मिली भी है कि जो एक जो रिवॉल्विंग हमारे अराउंड रहती है उसका हमने जो नॉर्मली पाथ है हमने चेंज किया था। So this is done, correct. तो सिमिलरली यहाँ पर भी वही बात है, मान लीजिए कोई asteroid ऐसा अप्रोच कर रहा है, अगर वो अर्थ को हिट कर जाए जिससे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो तो yes at least we can change the path of that particular, किसी भी सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट की अगर हम बात करें तो। सिमिलरली अभी ये जो asteroid 2024 PT5 आ रहा है जिसे मिनी मून कह रहे हैं, डन। तो अगर इसके साथ हमें हो सकता है साइंटिस्ट को बहुत ज्यादा हेल्पफुल है कि एस्टेरॉइड्स का पाथ किस हिसाब से रहता है। हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट में अगर बात करें तो अर्थ ने इससे पहले भी मिनी मून पास्ट में देखे हैं। फॉर एग्जांपल जुलाई 2006 से जुलाई 2007 के बीच में एक 2022 NX1 जो है वो टेम्परेली ऑर्बिट हुआ था 1981, उसके बाद 2022 में वो फिर से आया था। सो ये जो सारे इस तरह के जो इवेंट्स होते हैं, yes this is all due to कि अर्थ की एक अपनी ग्रेविटी है एंड वो उस चीज को अट्रैक्ट कर लेते हैं। Done. So this is the case, इसलिए आपने हर जगह आर्टिकल पढ़ा होगा that the earth's second moon, but yes this is not the actual moon, ये एक asteroid है जो कि बाहर से अर्थ की ग्रेविटी ने इसे कैप्चर कर लिया। सो अराउंड दो महीने के लिए उसके ऑर्बिट में रहेगा। Then and after that it will continue its journey in the space. So that's all for this particular update. अभी आपके स्क्रीन पे कोर्सेज फॉर SSB interview, हर महीने बैचेस बैठते हैं, आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही we are having the courses for NDA, CDS, AFCAT, you can enroll in this particular courses. और जब भी आप एनरोल करें एक डिस्काउंट कोड है वॉरियर 10, आप जैसे इसे अप्लाई करेंगे you will be getting the 10% off on that particular course. So that's all for this particular lecture. Thank you so much, have a nice day ahead. जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।